नमस्कार बच्चों, इस वीडियो लेक्चर में हम लोग क्लास नाइन्थ के कुछ मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। अप्रॉक्सीमेटली 70 होने वाले हैं और जो चैप्टर होगा वो क्लास नाइन्थ का लास्ट चैप्टर है NCERT का, और चैप्टर का नाम है improvement in food resources. तो चलिए स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन को, बिना टाइम वेस्ट किए देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन में क्या कहा गया। तो फर्स्ट क्वेश्चन कह रहा है white revolution has led to better and more efficient use as well as availability of dash. तो देखिए वाइट रिवोल्यूशन जो है वो मेनली पूछा गया है कि उसने क्या किया था, उसने बहुत ज़्यादा प्रोडक्शन बढ़ा दिया था, अवेलेबिलिटी बढ़ा दी थी, ठीक है, एफिशिएंसी बढ़ा दी थी। किसके प्रोडक्शन में? तो वीट के प्रोडक्शन में नहीं बढ़ाई थी, राइस में भी नहीं बढ़ाई थी, एग में भी नहीं बढ़ाई थी, किसमें बढ़ाई थी? मिल्क के प्रोडक्शन में बढ़ाई थी। तो इसमें डी ऑप्शन जो होगा that will be the correct answer. Question number two पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर टू कहा गया है it is important that we should increase food production without degrading our environment. तो देखिए एक यहाँ पर डेफिनेशन दी गई है कि हम लोग को अपना फूड प्रोडक्शन तो बढ़ाना चाहिए लेकिन एनवायरनमेंट को डिग्रेड नहीं करना चाहिए। तो एनवायरनमेंट को बिना डिग्रेड किए बैलेंस को बनाकर जो भी डेवलपमेंट होता है, ऐसे डेवलपमेंट को क्या कहते हैं या ऐसे एग्रीकल्चर को क्या कहते हैं, तो इसको कहा जाता है सस्टेनेबल एग्रीकल्चर। तो यहाँ पर बी ऑप्शन जो है that is the correct answer. Next पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री क्या कह रहा है, the majority of our population depends on dash for livelihood. तो देखिए अगर भारत की जनसंख्या देखी जाए तो ज़्यादातर अबाउट 66% जो हमारी पॉपुलेशन है वो किस पे डिपेंडेंट है। तो पहला ऑप्शन दिया है एग्रीकल्चर, दूसरा बैंकिंग, तीसरा ट्रांसपोर्टेशन और चौथा सर्विसेज। तो इसका आंसर सबको पता होगा, एग्रीकल्चर पे डिपेंड है, ठीक है, जो भी मेन किसानी होती है, ठीक है, खेती किसानी, उस पर हमारी 66% मतलब वन वन ये कह सकते हैं two third of the population जो है वो मेनली किस पे डिपेंडेंट है, एग्रीकल्चर पे डिपेंडेंट है। नेक्स्ट पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्थ में कहा गया cereals such as wheat, rice, maize. देखिए कुछ बातें करी गई हैं, जैसे वीट की बात करी गई है, वीट मतलब चावल, राइस, वीट मतलब गेहूं, फिर राइस मतलब चावल, मेज़ हो गया मक्का, ठीक है, मिलेट, सॉर्घम, ये जो ये हम लोग को क्या प्रोवाइड करते हैं बताना है। तो पहला ऑप्शन दिया है फैट, दूसरा ऑप्शन दिया है विटामिन, तीसरा ऑप्शन दिया है कार्बोहाइड्रेट्स और चौथा ऑप्शन दिया है प्रोटीन्स। तो देखिए ये हम लोग को वीट, राइस, मेज़, मिलेट्स और सोरघम हम लोग को क्या प्रोवाइड करते हैं, तो एनर्जी रिक्वायरमेंट जो हम लोग को मिलती है वो मिलती है कार्बोहाइड्रेट से, ठीक है। तो ये हम लोग को क्या प्रोवाइड करते हैं, कार्बोहाइड्रेट्स प्रोवाइड करते हैं। तो इसमें सी ऑप्शन सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ पे आते हैं। फिफ्थ में कहा गया पल्सेज लाइक चना, मटर। देखिए कुछ पल्सेज मतलब दालें दी गई हैं, जैसे चना है, मटर है, उड़द है, मूंग है, अरहर है, मसूर है। ये हम लोगों को क्या प्रोवाइड करती हैं, तो याद रखिएगा दाल जो होती है वो हम लोग को क्या प्रोवाइड करती हैं, प्रोटीन्स प्रोवाइड करती हैं। तो इसमें डी ऑप्शन जो है that will be the correct answer. Question number six पे आते हैं। सिक्स्थ कह रहा है oil seeds including soybean, groundnut. देखिए ऑयल सीड्स भी मेनली आपसे पूछे गए हैं, ठीक है, जो ऑयल होते हैं, जो तेल होता है, ठीक है, ऑयल सीड्स जो होती हैं जिसमें सोयाबीन भी आ जाएगा, ग्राउंड मतलब मूंगफली भी आ जाएगी, सीसेम आ जाएगा, कैस्टर आ जाएगा, मस्टर्ड, लिनसीड और सनफ्लावर आ जाएगा। ये हम लोग को क्या प्रोवाइड करता है, तो ये हम लोग को प्रोवाइड करता है फैट्स, ठीक है, नेसेसरी फैट्स प्रोवाइड करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट पे आते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन्थ। देखिए कि सेवन्थ कह रहा है वेजिटेबल, स्पाइसेस एंड फ्रूट्स। अब देखिए यहाँ पर तीन चीज़ें कही गई, वेजिटेबल, स्पाइसेस और फ्रूट्स की बात करी गई है, ठीक है। अब देखिए ये हम लोग को मेनली क्या प्रोवाइड करते हैं, तो विटामिन और मिनरल्स प्रोवाइड करते हैं ज़्यादा क्वांटिटी में, ठीक है। लेकिन स्मॉल अमाउंट में क्या प्रोवाइड करते हैं, तो फैट्स भी प्रोवाइड करते हैं, कार्बोहाइड्रेट्स भी प्रोवाइड करते हैं, प्रोटीन्स भी प्रोवाइड करते हैं। तो इसमें अगर देखा जाए तो डी ऑप्शन सही हो जाएगा, that is all of the above. तो वेजिटेबल्स मेनली देखा जाए क्या क्या प्रोवाइड करते हैं, तो वेजिटेबल, स्पाइसेस एंड फ्रूट्स हम लोग को विटामिन्स देते हैं, मिनरल्स देते हैं लार्ज क्वांटिटी में, फैट्स, कार्बोहाइड्रेट्स और प्रोटीन्स देते हैं लो क्वांटिटी में। नेक्स्ट पे आते हैं, photo periods are related to the duration of dash. तो देखिए फोटो पीरियड नाम से पता चल रहा है, फोटो मीन सन, सनलाइट। तो फोटो पीरियड किससे रिलेटेड है, तो सनलाइट से रिलेटेड है। तो यहाँ पर सी ऑप्शन जो है that will be the correct answer. Next पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन्थ कह रहा है plant manufacture their food in sunlight by the process of. तो देखिए आपको पता होगा प्लांट जो है वो एक ऑटोट्रॉफ होता है, ग्रीन प्लांट्स मेनली जो होते हैं ऑटोट्रॉफ होते हैं। ये क्या करते हैं, अपना प्लांट खुद मैन्युफैक्चर करते हैं, इसलिए इनको क्या कहा जाता है, मतलब इनको ऑटोट्रॉफ कहा जाता है। और इस प्रोसेस को क्या कहा जाता है जिससे अपना प्लांट, अपना फूड मैन्युफैक्चर करेंगे, इसको कहा जाता है फोटोसिंथेसिस, ठीक है। और फोटोसिंथेसिस के लिए जो रिक्वायरमेंट होती है, याद रखिएगा सनलाइट तो होती ही होती है, ये तो आपको याद रखना ही रखना है, लेकिन उसके साथ ही साथ क्लोरोफिल भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, ठीक है। तो क्लोरोफिल और सनलाइट की सबसे ज़्यादा रिक्वायरमेंट होती है किसके लिए, फोटोसिंथेसिस के लिए। नेक्स्ट पे आते हैं क्वेश्चन नंबर टेंथ। देखिए टेंथ कह रहा है which of the following crop is grown in rainy season. देखिए रेनी सीजन में जो क्रॉप बोया जाता है वो कौन सा होता है, तो वो, वो क्रॉप ऐसा होता है जिसको पानी की रिक्वायरमेंट ज़्यादा होती है और वो होता है खरीफ क्रॉप, ठीक है। कब से कब, कब तक के बीच में रहता है, तो जून से लेके अक्टूबर तक ये रहता है, ठीक है। तो मेनली जो इसका ग्रोइंग सीज़न है तो वो जून है, ठीक है। इस तरीके से आप समझ सकते हैं इस चीज़ को। और जो हार्वेस्टिंग सीज़न होगा वो क्या हो जाएगा, अक्टूबर हो जाएगा। नेक्स्ट पे आते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ। देखिए क्या कहा गया, which of the following are grown in winter season from November to April. अब देखिए जो विंटर सीजन में ग्रो करे आते हैं मेनली क्या होता है कि इनको वाटर की रिक्वायरमेंट क्या होती है, कम होती है, वाटर की रिक्वायरमेंट लेस होती है, ग्रो किए जाते हैं मतलब बोए जाते हैं नवंबर में और हार्वेस्ट किए जाते हैं अप्रैल में, ठीक है। तो ऐसे से ऐसे क्रॉप को क्या कहा जाता है, रबी क्रॉप कहा जाता है, ठीक है। जैसे गेहूं एक रबी क्रॉप है और राइस में देखेंगे तो राइस कैसा क्रॉप है, तो खरीफ क्रॉप है। नेक्स्ट पे आएंगे क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ कह रहा है पैडी सोयाबीन। अब देखिए पैडी हो गया, सोयाबीन हो गया, पिजन पी हो गया, मेज़ हो गया, कॉटन, ग्रीन ग्राम और यहाँ पर ब्लैक ग्राम दिया गया है। तो ये एग्जाम्पल किसके हैं ये आपको बताना है। तो ये जो एग्जाम्पल है खरीफ क्रॉप के हैं, ठीक है। यहाँ पैडी से आप समझ जाइएगा, पैडी एक तरीके से क्या है, पैडी अगर आप देखेंगे तो ये एक तरीके से राइस है, ठीक है। तो राइस क्या है, खरीफ क्रॉप है, अभी आपको बताया था। वीट क्या है, रबी क्रॉप है। तो यहाँ पर बी ऑप्शन सही हो जाएगा।
नेक्स्ट पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टीन कह रहा है, देखिए सिंपल समझ गए होगे आप लोग, जहाँ पर वीट आ जाए तो आप समझ जाइए कैसा क्रॉप है, रबी क्रॉप है। तो वीट हो गया, ग्राम हो गया, पीस हो गया, मस्टर्ड हो गया, लिनसीड हो गया, ये सब किस कौन से क्रॉप होते हैं, तो रबी क्रॉप होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट में आते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में कहा गया in India there has been a dash time increase in production of food grain. तो कितना, कितने टाइम्स प्रोडक्शन जो फूड ग्रेन का था वो इंक्रीज हो गया 1952 से 2010 के बीच में। जबकि अगर देखा जाए कल्टीवेबल लैंड एरिया जो है वो सिर्फ 25% इंक्रीज़ हुआ है, ठीक है। तो जो कल्टीवेशन का लैंड है उसमें सिर्फ इंक्रीमेंट 25% का आया, लेकिन जो प्रोडक्शन है, जो फूड का प्रोडक्शन है उसमें कितने टाइम्स का इंक्रीमेंट आया, तो ये आया है 4 टाइम्स का, ठीक है। तो इसमें 4 will be the correct answer, 4 गुना समझिए प्रोडक्शन बढ़ गया है 1952 से 2010 के बीच में। मेनली इसके पीछे कारण क्या है, तो ये आप लोग ने सुना होगा ग्रीन रिवोल्यूशन, ठीक है, ग्रीन रिवोल्यूशन आपने सुना होगा। तो ग्रीन रिवोल्यूशन मेनली इसका क्या है, कारण है। एम एस स्वामीनाथन के बारे में आप लोग जानते होंगे, father of Indian green revolution भी वो कहलाते हैं। नेक्स्ट पे आते हैं क्वेश्चन नंबर 15 में क्या कहा गया, one way of incorporating desirable characteristic into crop varieties is by dash. देखिए अगर आपको कोई भी डिज़ायरेबल कैरेक्टरिस्टिक को डालना है किसमें, कोई किसी क्रॉप वैरायटी में, तो उसके लिए जो प्रोसेस है वो क्या कहलाता है, तो मिल्चिंग नहीं कहलाता, वो क्या कहलाता है, हाइब्रिडाइजेशन कहलाता है। तो यहाँ पर बी ऑप्शन जो है वो सही हो जाएगा। आपको कोई भी डिज़ायरेबल क्वालिटीज़ डालनी है किसी भी क्रॉप में तो एक प्रोसेस होता है जिसको हाइब्रिडाइजेशन कहते हैं, उसको फॉलो करिए और अपना हो जाएगा काम। क्वेश्चन नंबर 16 पे आते हैं, दो स्टेटमेंट दिए गए हैं, आपको बताना है कौन सा स्टेटमेंट सही है। तो hybridization refers to crossing between genetically dissimilar plant, बिल्कुल सही है, ठीक है। स्टेटमेंट 2 कह रहा है this crossing may be inter varietal between different varieties, inter specific between different species of same genus, intergeneric of different generic, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो दोनों स्टेटमेंट हैं बिल्कुल सही दिए गए हैं, तो यहाँ पर सी ऑप्शन सही हो जाएगा, that both statement 1 and 2 are correct. Question number 17 true and false based question है। इसमें कहा गया for new varieties of crop to be accepted. देखिए अगर कोई नई वैरायटी एक्सेप्ट करी जा रही है, it is necessary that variety produces high yield under different conditions. तो देखिए उसमें ये नेसेसिटी होनी चाहिए, उसके अंदर ये नेसेसरी चीज़ होनी चाहिए कि जो प्रोडक्शन हो उस क्रॉप का बहुत ज़्यादा हो, चाहे किसी भी कंडीशन में उसको डाल दिया जाए, ठीक है, और अलग अलग एरियाज़ में उसको ग्रो किया जाए। तो यहाँ पर जो स्टेटमेंट है बिल्कुल सही है, तो इसका आंसर हो जाएगा ट्रू। नेक्स्ट पे आते हैं क्वेश्चन नंबर 18 कह रहा है cultivation practices and crop yield are related to dash. देखिए जो भी कल्टीवेशन प्रैक्टिसेस होती हैं, जो भी क्रॉप यील्ड होती हैं, ये किससे रिलेटेड है, तो यील्डिंग रिलेटेड है, बिल्कुल वेदर से रिलेटेड, वेदर अच्छा होगा यील्ड ज़्यादा होगी, ठीक है, सॉइल क्वालिटी अच्छी होगी यील्ड ज़्यादा होगी, अवेलेबिलिटी ऑफ वाटर पे भी डिपेंड होगा, तो इसका मतलब किस पे हो जाएगा, ऑल ऑफ दी अबव हो जाएगा इसका आंसर।
क्वेश्चन नंबर नाइनटीन आते हैं, नाइनटीन है, हालांकि थोड़ा सा गलत हो गया, चलिए देखते हैं। इसमें कहा गया which of the following allow farmer to take up different farming practices and agricultural technologies. देखिए कोई भी फार्मर है तो उसके पास अलग-अलग टेक्नोलॉजिकल चेंजेस या अलग-अलग आप कह सकते हैं फार्मिंग प्रैक्टिसेस कब आ पाएंगी, जब उसकी सोशल कंडीशन अच्छी हो नहीं, पॉलिटिकल कंडीशन अच्छी हो नहीं, जब उसकी इकोनॉमिक कंडीशन या फाइनेंशियल कंडीशन अच्छी होगी तब वो ये सब चीज़ें ज़्यादा अच्छे से कर पाएगा, नई नई टेक्नोलॉजी ला पाएगा, नए नए इक्विपमेंट ला पाएगा, जिससे उसके खेतों की प्रोडक्टिविटी क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन कह रहा है nutrients are supplied by the, to the plants by. अब देखिए जो प्लांट्स हैं उनमें न्यूट्रिएंट्स की सप्लाई किससे होती है ये आपको बताना है, ठीक है। तो ये एयर से भी होती है, एयर से जैसे ऑक्सीजन मिलेगा, हाइड्रोजन मिलेगा, ये सब एयर से ही मिलेगा, वाटर से भी हाइड्रोजन ऑक्सीजन मिलेगा, सॉइल से सारे के सारे न्यूट्रिएंट मिलेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर डी ऑप्शन हो जाएगा इसका, all of the above. Next पे आते हैं, ट्वेंटी क्वेश्चन कह रहा है how many nutrients are essential for plants. अब देखिए जो प्लांट्स हैं उनके लिए कितने न्यूट्रिएंट्स एसेंशियल होते हैं, तो सोलह न्यूट्रिएंट एसेंशियल होते हैं, याद रखिएगा। नेक्स्ट पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन कह रहा है what supplies the other thirteen nutrients to the plant, ठीक है। तो यहाँ पर मेनली बोला गया है जो तीन न्यूट्रिएंट है, पहले तो याद रखिए जैसे हाइड्रोजन है, ठीक है, ऑक्सीजन है, ठीक है, हाइड्रोजन हो गया, ऑक्सीजन हो गया और कार्बन हो गया। ये तीन न्यूट्रिएंट ऐसे हैं जो मेनली एयर और वाटर सप्लाई कर देते हैं। Carbon mainly carbon dioxide, carbon monoxide से मिल जाएगा प्लांट को, ठीक है। लेकिन जो सॉइल होता है ये बाकी के थर्टी न्यूट्रिएंट्स प्रोवाइड करता है किसको, प्लांट को, ये बात याद रखिएगा। नेक्स्ट पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेकेंड कह रहा है how many nutrients are required in large quantities and are called macro nutrients. तो कितने न्यूट्रिएंट ऐसे होते हैं जो लार्ज क्वांटिटी में रिक्वायर्ड होते हैं उनको मैक्रो न्यूट्रिएंट कहा जाता है। तो ये होते हैं टोटल छः, ठीक है। कितने होते हैं, छः न्यूट्रिएंट होते हैं, याद रखिएगा। इनको मैक्रो न्यूट्रिएंट इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये लार्ज क्वांटिटी में रिक्वायर्ड होते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थर्ड पे आते हैं, द अदर सेवन न्यूट्रिएंट्स। अब देखिए छः आपने देखे कैसे थे, छः आपने देखे तो छः जो न्यूट्रिएंट्स हैं वो मेनली मैक्रो न्यूट्रिएंट्स हैं, बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में रिक्वायर्ड हैं। इसके बाद सात न्यूट्रिएंट जो है वो माइक्रो न्यूट्रिएंट्स हैं, मेनली सब सॉइल से ही मिलते हैं, ठीक है। तो सात न्यूट्रिएंट क्या है, माइक्रो न्यूट्रिएंट है और वो कम क्वांटिटी में रिक्वायर्ड होते हैं, तो ये ऑप्शन बिल्कुल सही है। नेक्स्ट पे आते हैं, यहाँ पर कुछ आप न्यूट्रिएंट्स देख सकते हैं जो एयर से मिल रहा है कौन कौन सा है, कार्बन है और ऑक्सीजन है, वाटर से क्या मिल रहा है, हाइड्रोजन है और ऑक्सीजन है। अब यहाँ पर देखिए सॉइल से मिलने वाले आपको मैक्रो न्यूट्रिएंट मिल रहे हैं जो ज़्यादा क्वांटिटी में रिक्वायर्ड है, जैसे नाइट्रोजन हो गया, फास्फोरस हो गया, पोटेशियम, कैल्शियम, मैग्नीशियम और सल्फर। तो ये छः याद रखिएगा। नाइट्रोजन, नाइट्रोजन का सिंबल एन होता है, फास्फोरस का पी होता है, पोटेशियम का के होता है, कैल्शियम का सी ए होता है, मैग्नीशियम का एम जी होता है और सल्फर का एस होता है। तो ये जो हैं ये आपके मैक्रो न्यूट्रिएंट्स हैं, याद रखिएगा, ठीक है। और माइक्रो न्यूट्रिएंट्स कौन से हैं, तो iron, manganese, boron, zinc, copper, molybdenum और क्लोरीन, ये सब क्या हैं, माइक्रो न्यूट्रिएंट्स। तो, तो इस तरीके से आपके न्यूट्रिएंट्स हो जाएंगे।
नेक्स्ट पे आएंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन को देखें। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर्थ में क्या कह रहा है, which of the following contains large quantity of organic matter and also supplies small quantities of nutrient to the plant. तो देखिए आपको बताना है कौन से इनमें से ऐसा क्या है जिसमें बहुत ज़्यादा ऑर्गेनिक मैटर होता है। ऑर्गेनिक मतलब एक तरीके से कह सकते हैं dead and decaying plants and animals होते हैं, ठीक है। तो और साथ ही साथ बहुत ही कम मात्रा में न्यूट्रिएंट्स पाए जाते हैं। तो ये क्या होते हैं, तो ये होते हैं मैन्योर्स। नेक्स्ट पे आएंगे, ट्वेंटी फिफ्थ कह रहा है the process in which farm waste material like livestock excreta, cow dung, vegetable waste, animal refuse, ठीक है, डोमेस्टिक वेस्ट, सीवेज वेस्ट, ठीक है, straw eradicated weeds is decomposed in pits are known as. तो देखिए यहाँ पर मेनली आपसे जो बात करी गई है कि जितनी भी कूड़ा कबाड़ा होता है, ठीक है, वेजिटेबल वेस्ट हो गया, ठीक है, ये सब डोमेस्टिक वेस्ट हो गया, सीवेज वेस्ट हो गया, जब इन सबसे एक तरीके से इन इनका डिकम्पोजिशन किया जाता है, मैन्योर क्रिएट किया जाता है या कंपोस्ट क्रिएट किया जाता है, तो उस प्रोसेस को कहते क्या है, तो that process is called what, यही आपसे पूछा गया है यहाँ पर, ठीक है। तो इस प्रोसेस को कहा जाता है कंपोस्टिंग। नेक्स्ट पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स कह रहा है which of the following is rich in organic matter and nutrients. अब देखिए ऑर्गेनिक मैटर और न्यूट्रिएंट्स में बताना है कौन सा इसमें रिच है। तो कंपोस्ट जो होता है इसमें ऑर्गेनिक मैटर भी ज़्यादा होते हैं और न्यूट्रिएंट्स भी ज़्यादा होते हैं, तो यहाँ पर डी ऑप्शन सही हो जाएगा। ट्वेंटी सेवेंथ कह रहा है compost prepared by using dash is called vermi compost. अब वर्मी कंपोस्ट क्या होते हैं, तो ऐसे कंपोस्ट जिनको अर्थवॉर्म से प्रिपेयर किया जाता है उसको वर्मी कंपोस्ट कहते हैं। ट्वेंटी यहाँ पर ग्रीन मैन्योर की बात करी गई है, ग्रीन मैन्योर क्या होते हैं इसको आप लोग थोड़ा सा देख लीजिएगा। नेक्स्ट पे आते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट में कहा गया which of the following element is not supplied by fertilizer. अब फर्टिलाइजर क्या नहीं सप्लाई करता, तो याद रखिएगा फर्टिलाइजर तीन चीज़ें सप्लाई करता है, एन पी के, ठीक है, नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम। तो नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटेशियम सही है। क्या नहीं सप्लाई करेगा, कैल्शियम सप्लाई नहीं करेगा फर्टिलाइजर। ट्वेंटी नाइन्थ पे आते हैं, which of the following should be applied carefully in terms of proper dose, time and observing pre and post application precaution for their complete utilization. तो देखिए इनमें से कौन सा ऐसा है जिसको अप्लाई जब किया जाए तो इसका प्रॉपर डोज हो, ठीक है, प्रॉपर टाइमिंग हो, और साथ ही साथ ये ज़रूर देखा जाए कि कब अप्लाई किया जा रहा है और उस अप्लाई करने के बाद क्या हो रहा है। तो ये सारी चीज़ें जब जिसमें देखी जाती है तो वो क्या है, वो है आपका फर्टिलाइज़र। तो फर्टिलाइज़र में ये सब थोड़ी सी जो होती हैं देखने की ज़रूरत पड़ती है, मतलब ये सब प्रिकॉशन लेने पड़ते हैं, क्योंकि फर्टिलाइज़र आपको पता होगा अगर बहुत ज़्यादा यूज़ कर लिया गया तो कहीं ना कहीं सॉइल की ये कह सकते हैं कि सॉइल की जो फर्टिलिटी होती है उसको रिड्यूस भी कर सकता है। थर्टीएथ क्वेश्चन पे आते हैं। थर्टीएथ क्वेश्चन कह रहा है fertilizer get away due to excessive irrigation. तो देखिए अगर बहुत ज़्यादा इरिगेशन हो रहा है तो फर्टिलाइज़र सॉइल से निकल के उस वाटर में चला जाएगा।
और प्लांट उसको उसको फुल्ली अब्जॉर्ब नहीं कर पाएंगे। अब इससे होगा क्या कि इससे एक पोल्यूशन होगा जिसको क्या कहेंगे, वाटर पोल्यूशन हम लोग कहते हैं। नेक्स्ट पे आता है थर्टी फर्स्ट में असर्शन दिया गया, रीज़न दिया गया है। असर्शन में दिया गया है continuous use of fertilizer in an area can destroy the soil fertility. ठीक है, तो यहाँ पर दिया गया है कि बहुत ज़्यादा अगर फर्टिलाइज़र का यूज़ हो रहा है किसी एरिया में तो सॉइल फर्टिलिटी जो है वो रिड्यूस हो, रिड्यूस हो सकती है या डिप्लीट हो सकती है, बिल्कुल सही है, ख़त्म हो सकती है। तो असर्शन बिल्कुल सही है। रीज़न क्या दिया गया, the organic matter in the soil is not replenished. देखिए इसका रीज़न क्या है, इसका रीज़न यही है कि जो ऑर्गेनिक मैटर सॉइल के अंदर प्रेजेंट होता है वो रिप्लेनिश या कह सकते हैं रिन्यू नहीं हो पाता। ठीक है, जिसकी वजह से जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं जो सॉइल में प्रेजेंट होते हैं वो फर्टिलाइज़र की वजह से हार्म हो जाते हैं, ख़त्म हो जाते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर अगर देखा जाए असर्शन भी सही है, रीज़न भी सही है और एक्सप्लेनेशन भी सही है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, option number A will be the correct answer of question number thirty one. Thirty two पे आते हैं, थर्टी टू क्वेश्चन देखेंगे। चलिए कोई थर्टी थर्ड आ गया है, इसे देख लेते हैं। इसमें कहा गया growing two or more crop simultaneously on same piece of land, for example wheat plus gram, wheat plus mustard और ग्राउंडनट प्लस सनफ्लावर। तो देखिए आपको पता ही होगा एक से ज़्यादा क्रॉप को जब साइमल्टेनियसली किसी पीस ऑफ लैंड पे ग्रो किया जाता है, एक से अधिक प्लांट जैसे हो गया वीट को ग्राम के साथ, ठीक है, वीट को मस्टर्ड के साथ, ग्राउंडनट को सनफ्लावर के साथ, ठीक है, तो ऐसे ही जो इस प्रोसेस को क्या कहा जाता है आपसे पूछा गया है। ठीक है, तो इस प्रोसेस को क्या कहा जाएगा, तो इस प्रोसेस को कहा जाएगा मिक्स्ड क्रॉपिंग। तो यहाँ पर सी ऑप्शन जो है that is the correct answer. Question number thirty fourth पे आते हैं, going growing two or more crop simultaneously on the same field in the definite pattern. देखिए यहाँ पर एक नया टर्म जोड़ दिया गया डेफिनेट पैटर्न। तो जब डेफिनेट पैटर्न में सेम क्रॉप को ग्रो किया जाता है तो उस प्रोसेस को क्या कहा जाता है, उस प्रोसेस को कहा जाता है इंटरक्रॉपिंग। ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा, इंटरक्रॉपिंग उसको बोलते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी फिफ्थ में कहा गया which of the following is correct among the following. आपको बताना है इसमें करेक्ट कौन सा है। तो यहाँ पर देखेंगे few rows of one crop alternate with few rows of second crop, for example ये, ठीक है, ये मेनली इंटरक्रॉपिंग में किया जाता है। ठीक है, यहाँ पर मेनली जो बोला गया है ये इंटरक्रॉपिंग के बारे में आपको बताना है कौन सा सही है। ठीक है, तो रिलेटेड टू इंटरक्रॉपिंग आपको बताना है कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पर सही है। तो पहला स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, the crop are selected such that their nutrient requirement are different, ये भी सही है। थर्ड में कहा गया this ensures maximum utilization of nutrient supply, ये भी आपका सही है। तो इसमें सारे के सारे ऑप्शन जो हैं वो इंटरक्रॉपिंग से रिलेटेड बिल्कुल सही हैं। नेक्स्ट पे आते हैं, थर्टी सिक्स क्वेश्चन कह रहा है the growing of different crops on a piece of land in a pre plant succession is known as. तो देखिए प्री प्लांट सक्सेशन में मतलब एक के जैसे कोई चीज़ बोई गई फिर उसको हार्वेस्ट किया गया, फिर दूसरी एक नई चीज़ बोई गई फिर उसको हार्वेस्ट किया गया, तो एक जो सक्सेशन होता है अलग अलग क्रॉप को ग्रो करने का, उस प्रोसेस को कहते हैं क्रॉप रोटेशन। ठीक है, जैसे मान लीजिए अभी वीट बोया गया, ठीक है, या गेहूं बोया गया, उसके बाद जब इसकी कटाई हो गई, हार्वेस्ट कर दिया गया, तो इसके बाद क्या बो दिया गया, या राइस के बाद मान लीजिए क्या बो दिया गया, राइस के बाद जैसे बो दिया गया पी, ठीक है, मटर बो दी गई, तो मटर क्या करेगी, लिग्यूमिनस है, ठीक है, नाइट्रोजन बढ़ा देगी सॉइल में। तो इस तरीके से मतलब सक्सेशन में सक्सेसिव एक के बाद एक के बाद एक जब हम लोग क्रॉप बदलते चले आते हैं जिससे सॉइल की फर्टिलिटी मेंटेन रहे, इस प्रोसेस को कहा जाता है क्रॉप रोटेशन। नेक्स्ट पे आते हैं, thirty seven assertion reason based question दिया गया है। इसमें कहा गया the availability of moisture and irrigation facilities decide the choice of crop to be cultivated after one harvest. ठीक है, बिल्कुल सही बात है कि जो मॉइस्चर है, जो इरिगेशन है, उसकी फैसिलिटीज़ कैसी हैं वो डिसाइड करती है कि क्रॉप जो है वो कल्टीवेट जो किया जाएगा वो क्या होगा। ठीक है, एक हार्वेस्ट के बाद कैसा क्रॉप कल्टीवेट किया जाए उस पर डिपेंड करता है। रीज़न क्या दिया गया है, if crop rotation is done properly then two और three crop can be grown in a year with good harvest. ये भी बात सही है, तो असर्शन भी सही है, रीज़न भी सही है, एक्सप्लेनेशन लेकिन यहाँ सही नहीं है, तो यहाँ पर बी ऑप्शन सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट्थ दिया गया है, unwanted plants in the cultivated field, for example Xanthium, Parthenium, ठीक है, और यहाँ पर साइप्रिनस रोटेंडस दिया गया है। तो इस तरीके के कुछ आपको यहाँ पर नाम दिए गए हैं। ये सब क्या हैं, तो ये सब वीड्स हैं, ठीक है, घास हैं, अनवांटेड प्लांट्स होती हैं घास, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन में कहा गया अंडर what way insect या पेस्ट अटैक द प्लांट। ठीक है, तो प्लांट को अटैक कितने कितने कैसे कैसे रूप में करती हैं इंसेक्ट्स। तो पहला दिया गया they cut the roots stem and leaf, बिल्कुल सही है। They suck the cell sap, cell sap को चूस लेते हैं, ठीक है, from various part of the plants, ये भी सही है। They bore into the stem and fruits, तो आपने देखा होगा कभी कभी क्या होता है कि फल या फूल में आपने देखा होगा, स्टेम में देखा होगा, फल में देखा होगा, छोटे छोटे कीड़े लग जाते हैं, तो ये भी ऑप्शन बिल्कुल सही है। तो यहाँ पर D option will be the correct answer. इस तरीके से जो इंसेक्ट होते हैं, जो पेस्ट होते हैं, वो क्या करते हैं, प्लांट्स को अटैक करते हैं। फोर्टी क्वेश्चन भी असर्शन रीजन बेस्ड है। Disease in plants are caused by pathogen such as bacteria, fungi and viruses, बिल्कुल सही है। कहा गया these pathogen can be present in and transmitted through soil, water and air, ये भी सही है। तो असर्शन भी सही है, रीजन भी सही, एक्सप्लेनेशन सही नहीं है, ठीक है, तो यहाँ पर बी ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, these pathogen मतलब यहाँ पर किसकी बात हो रही है, तो बैक्टीरिया की, फंजाई की और वायरस की बात हो रही है। इनको सॉयल से, वाटर से और एयर से ट्रांसमिट किया जाता है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन में कहा गया which one of the following is not included in animal husbandry. अब आपको बताना इसमें एनिमल हस्बेंड्री में क्या चीज़ इंक्लूडेड नहीं है। तो देखिए फीडिंग इंक्लूड है, ब्रीडिंग इंक्लूड है, डिजीज़ कंट्रोल इंक्लूड है, बस क्या इंक्लूड नहीं है, प्रोडक्शन जो है वो एनिमल हस्बेंड्री में नहीं आता है। ठीक है, नेक्स्ट पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू कह रहा है बॉस इंडिकस, ठीक है, बॉस इंडिकस जो है ये किसकी स्पीशी है, तो ये काऊ की स्पीशी है। किसकी स्पीशी है, काऊ की। नेक्स्ट पे आते हैं, next question, Bos bubalis is a breed of, तो ये किसकी ब्रीड है, तो नाम से तो बुबैलिस मतलब बफेलो की ये ब्रीड होती है।
ठीक है, नेक्स्ट पे आते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी, फोर्टी फोर कह रहा है milk producing females are called milch animals. तो देखिए ऐसी फीमेल या, अ, मतलब ये कह सकते हैं कि ऐसे एनिमल्स जो मिल्क प्रोड्यूस करते हैं उनको मिल्च एनिमल्स कहते हैं। वाइल द वंस, लेकिन ऐसे एनिमल जिनको फार्म लेबर की तरह यूज़ किया जाता है, मतलब जो आप लोगों ने देखा होगा हल हल चलाते हैं, तो उनकी तरह जो एनिमल्स यूज़ किए जाते हैं वो क्या होते हैं, तो उनको कहा जाता है ड्रॉट एनिमल्स। ठीक है, नेक्स्ट पे आते हैं फोर्टी फिफ्थ में कहा गया milk production can be increase by increasing the. तो देखिए मिल्क प्रोडक्शन को इंक्रीज़ करना है तो क्या इंक्रीज़ करना पड़ता है, तो लैक्टेशन पीरियड को इंक्रीज़ होगा। ठीक है, लैक्टेशन पीरियड इंक्रीज़ होगा तो मिल्क प्रोडक्शन भी इंक्रीज़ हो जाएगा। ठीक है, एक तरीके से लैक्टेशन वही चीज़ है जो मिल्क प्रोडक्शन है। नेक्स्ट पे आते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स में। फोर्टी सिक्स कह रहा है एग्जॉटिक और फॉरेन ब्रीड्स, जैसे यहाँ पर कुछ फॉरेन ब्रीड्स दी गई हैं, जैसे जर्सी दी गई है, ब्राउन स्विस दी गई हैं, तो ये सेलेक्टेड, ये सेलेक्ट करी जाती हैं, ये पाली जाती हैं, क्यों पाली जाती हैं? ठीक है, तो इसके पीछे कारण ये है कि इनका जो लैक्टेशन पीरियड होता है, मतलब ये दूध बहुत ज़्यादा देती है, लैक्टेशन पीरियड इनका बहुत ज़्यादा होता है। नेक्स्ट पे आते हैं, लेकिन अगर लोकल ब्रीड की बात करी जाए, जैसे रेड सिंधी हो गई, साहिवाल हो गई, तो इनका प्रोडक्शन तो मिल्क का उतना ज़्यादा नहीं होगा, लेकिन इनको कोई डिजीज़ नहीं होती है, तो डिजीज़ रेजिस्टेंट होते हैं ये। ठीक है, नेक्स्ट पे आते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट्थ। फोर्टी एट्थ कह रहा है द रफेज मेनली कंटेन्स। अब देखिए रफेज जो है उसमें मेनली क्या होता है आपको बताना है, तो रफेज में होता है मेनली क्या, फाइबर। ठीक है, ए ऑप्शन इसमें सही हो जाएगा। फोर्टी नाइन्थ पे आते हैं, इसमें कहा गया concentrates are low in dash. देखिए कंसेंट्रेट जो होते हैं ये फाइबर में तो कम होते हैं, लेकिन इनमें क्या प्रेजेंट होता है, तो प्रोटीन और अदर न्यूट्रिएंट्स यहाँ पर ज़्यादा प्रेजेंट होते हैं। ठीक है, नेक्स्ट पे आते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फिफ्टी पे आते हैं। फिफ्टी एथ क्वेश्चन कह रहा है which of the following disease is caused by bacteria and viruses. तो देखिए बैक्टीरिया और वायरस से जो डिजीज़ कॉज होती है उनको क्या कहते हैं, इन्फेक्शियस डिजीज़ कहते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर सी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट पे आते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन फिफ्टी फर्स्ट है, इसमें कहा गया poultry farming is undertaken to raise domestic fowl for egg production and chicken meat. ये बात बिल्कुल सही है। पोल्ट्री फार्मिंग में क्या होता है, मेनली जो फाउल्स होते हैं, कह सकते हैं जो चिकन है, उनको एग के प्रोडक्शन के लिए, चिकन के मीट के लिए क्या किया जाता है, प्रोसेस किया जाता है, कह सकते हैं कि उनका कल्चर होता है एक तरीके से कह सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट पे आते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टी टू में कहा गया indigenous for example Aseel and foreign exotic for example Leghorn breeds are the breeds of. देखिए यहाँ पर दो एग्जांपल आपको दिए गए हैं, असील और लेगहॉर्न, ये क्या होते हैं, तो ये होते हैं हेन। ठीक है, मतलब ये एक तरीके से क्या है, चिकन है। ठीक है, तो फिश नहीं है, गोट नहीं है, शीप नहीं है, क्या है, चिकन है। नेक्स्ट पे आते हैं फिफ्टी थर्ड में कहा गया ब्रॉयलर चिकन। आपने देखा होगा जो मुर्गे होते हैं दो तरीके के होते हैं, एक देसी वाले होते हैं ब्लैक या ब्राउन आपको देखने को मिलेंगे, एक वाइट कलर के होते हैं। जितने लोग नॉनवेज खाते होंगे उनको पता होगा वाइट कलर के होते हैं, तो उनको ब्रॉयलर चिकन कहा जाता है। क्या कहता है, ब्रॉयलर चिकन कहा जाता है। अब इनको मेनली क्या खिलाया जाता है, तो इनकी फीडिंग किस चीज़ से होती है, तो विटामिन रिच सप्लीमेंट्री फीड से होती है। मतलब इनको विटामिन रिच चीज़ें खिलाई जाती हैं जिससे इनका ग्रोथ रेट या कह सकते हैं जो फीड एफिशिएंसी है वो हो, ज़्यादा हो सके। ठीक है, तो यहाँ पर बी ऑप्शन सही हो जाएगा।
नेक्स्ट पे आते हैं, फिफ्टी फोर्थ में कहा गया the daily requirement of food for broiler is protein rich with adequate fat. देखिए यहाँ पर ब्रॉयलर के बारे में एक और बात बताई गई है कि इनकी जो राशन होती है, मतलब इनका जो डेली रिक्वायरमेंट होता है उसमें अगर आप देखेंगे, ठीक है, तो यहाँ पर जो बात करी गई है तो ब्रॉयलर जो होते हैं उनको प्रोटीन रिच चीज़ें और एडिक्वेट फैट खिलाया जाता है, जिसकी वजह से होता क्या है, the level of which vitamin is kept high in the poultry feed. अब विटामिन पूछा गया कौन सा हाई रखते हैं, तो विटामिन ए और विटामिन के को भी हाई रखा जाता है। अभी हमने पहले देखा था विटामिन भी रिच रखते हैं, और साथ ही साथ यहाँ पर अगर देखा जाए पिछले क्वेश्चन में विटामिन के साथ साथ यहाँ पर अगर देखेंगे तो फेड विथ विटामिन तो रहेगा, लेकिन अगर आपसे पूछा जाए ब्रॉयलर को और क्या क्या खिलाया जाता है तो सप्लीमेंट्री फीड, सप्लीमेंट्री में अगर आप देखेंगे तो विटामिन खिलाया जाता है, लेकिन अगर आप देखेंगे तो ये क्या करता है, तो ये ग्रोथ रेट बढ़ाता है और फीड, फीड एफिशिएंसी को बढ़ाता है, ठीक है। कौन? विटामिन। और कौन कौन सा विटामिन, तो विटामिन ए और विटामिन के की यहाँ पर बात हो रही है। तो वही यहाँ पर पूछा गया था कौन कौन से विटामिन खिलाए जाते हैं ब्रॉयलर को, तो विटामिन ए और विटामिन के दोनों ही फीड करे जाते हैं इनको। नेक्स्ट पे आते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फिफ्थ कह रहा है, यहाँ पर स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन है, तो दो स्टेटमेंट दिए गए हैं। पहला स्टेटमेंट दिया गया poultry fowls suffer from a number of disease caused by virus, bacteria, fungi, parasite as well as from nutritional deficiencies. देखिए ये सब जो पोल्ट्री फाउल होते हैं, पोल्ट्री में आपने सुना होगा बहुत सारे वायरसेस आते हैं, जैसे एच वन एन वन आ जाता है, ठीक है, तो ये सब चीज़ें जो होती हैं, ठीक है, स्वाइन फ्लू आ जाता है, तो ये सब किस में होता है, इसमें होता है, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है, ठीक है। बहुत सारी डिजीजेस में आ जाती हैं, बैक्टीरिया से रिलेटेड, वायरस से रिलेटेड, फंगस से रिलेटेड, पैरासाइट से रिलेटेड, ये सब होता है इसमें। स्टेटमेंट टू क्या कह रहा है, these necessitate proper cleaning, sanitation and spraying of disinfectant at regular interval. और इस वजह से जहाँ भी इनका पालन पोषण हो, ठीक है, वहाँ पर जो जगह है वो बहुत क्लीन हो, सैनिटेशन हो, ठीक है, और साथ ही साथ डिसइनफेक्टेंट का स्प्रे होता रहना चाहिए रेगुलर इंटरवल पे। स्टेटमेंट वन भी सही है, स्टेटमेंट टू भी बिल्कुल सही है, तो यहाँ पर सी ऑप्शन सही हो जाएगा। फिफ्टी सिक्स कह रहा है fish is cheap source of animal dash for our food. देखिए फिश हम लोग को क्या प्रोवाइड करता है मेनली, तो एनिमल का क्या चीज़, मतलब एनिमल प्रोटीन या एनिमल फैट या क्या पूछा गया है, तो यहाँ पर एनिमल प्रोटीन प्रोवाइड करता है कौन, फिश, तो यहाँ पर डी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट पे आते हैं fish production includes the finned true fish as well as shell fish such as prawns and mollusc. अब देखिए फिश का मतलब आप ये मत सोचिएगा कि सिर्फ ट्रू फिश ही फिश होती है, फिश में आपकी शेल फिशेस भी आ जाएंगी, जैसे प्रॉन्स हो गया, मोलस्क हो गया, ठीक है, तो ये सारी होती है, तो ये भी ए ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। तो फिश प्रोडक्शन में तीनों चीज़ें आती हैं। अब अगला बोला गया है कल्चर फिशिंग के बारे में बोला गया है, culture fishing and capture fishing are the two ways of obtaining fish, ये भी आपका सही है। अगर आपसे पूछे जाए दो वेज क्या क्या होते हैं फिश को ऑब्टेन करने के, तो आप कहेंगे कल्चर फिशिंग और कैप्चर फिशिंग। नेक्स्ट पे आते हैं फिफ्टी नाइन्थ क्वेश्चन कहा गया है India's marine fishery resources include how much kilometre of coast line. तो देखिए इंडिया की कोस्ट लाइन पूछा गया मेनली कितने किलोमीटर की है जिसमें फिशरी ऑब्टेन करी जाती है, तो यह है पचहत्तर सौ किलोमीटर की।
नेक्स्ट पे आते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्थ सिक्सटी कह रहा है pomfret, mackerel, tuna, sardines and Bombay duck, ये किसके एग्जाम्पल्स हैं? तो ये फिश के एग्जाम्पल हैं, ठीक है। नेक्स्ट पे आते हैं क्वेश्चन नंबर 61 में क्या कहा गया, 61 कह रहा है which of the following is cultivated for the pearls they make. अब देखिए पर्ल्स के लिए मतलब मोतियों के लिए किसको कल्टीवेट किया जाता है, तो ऑयस्टर्स को कल्टीवेट किया जाता है, तो इसमें ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। सिक्सटी सेकेंड कह रहा है the cultivation of fish and other marine animals for food. देखिए फिश और आ, कई सारे मरीन एनिमल को कल्टीवेट करना या कह सकते हैं पालन पोषण करना खाने के लिए, तो उसको इस प्रोसेस को क्या कहता है, इस प्रोसेस को कहते हैं मैरी कल्चर, ठीक है। तो मैरी कल्चर कहता है, याद रखिएगा। सिक्सटी थर्ड कहा गया है brackish water resources where sea water and fresh water mix together such as estuaries, lagoons are also important fish reservoir. देखिए यहाँ पर भी बहुत ज़्यादा फिश पाई जाती हैं जो ब्रैकिश वाटर रिसोर्स होते हैं और जहाँ पर मेनली सी वाटर और फ्रेश वाटर क्या होते हैं, मिक्स होते हैं, तो यहाँ पर भी बहुत ज़्यादा फिश रिसोर्स होता है, तो ऑप्शन सही है। नेक्स्ट पे आते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फोर्थ कहा गया है fish culture is sometimes done in combination with a dash crop. तो मेनली जो फिशिंग होती है या कह सकते हैं फिश कल्चर जो होता है, कभी कभी क्या किया जाता है कि उसको राइस के खेतों में कल्चर किया जाता है, मतलब राइस के खेतों में फ़िश को भी डाल दिया जाता है, जिससे फ़िश भी बढ़ी जाती है और राइस भी मिल जाती है, ठीक है। तो और कहीं ना कहीं जो फ़िश होती हैं वो एक्सक्रीटा जो रिलीज़ होत करती है वो नाइट्रोजन में एफिशिएंट होता है, नाइट्रोजन रिच होता है, तो जिससे राइस का भी प्रोडक्शन अच्छा हो जाता है। नेक्स्ट पे आते हैं sixty fifth question, identify the incorrect statement among the following. तो आपको बताना है इनकरेक्ट स्टेटमेंट इसमें से कौन सा है। कैटलाज आर सरफेस फीडर सही है, rohus feed in middle zone, तो रोहू जो होती है, रोहू में फिश वो मिडिल जोन में फीड करती है, पॉन्ड के बीचों बीच में जो भी खाना होता है उसमें फीड करती है। मृगाल्स, कॉमन कार्प्स ये जो हैं बॉटम फीडर्स होते हैं, भी सही है। यहाँ पर जो ग्रास कार्प्स दिया गया है एनिमल वेस्ट पे नहीं फीड करते, ये ग्रास पे फीड करते हैं या वीड्स पे फीड करते हैं। किस पे फीड करते हैं? वीड्स पे। तो यहाँ पर डी ऑप्शन जो है ये इनकरेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट पे आते हैं सिक्सटी सिक्स क्वेश्चन कह रहा है which of the following is a source of wax which is use for various medicinal preparation. तो देखिए वैक्स का सोर्स इनमें से क्या होता है, तो बीहाइव जो बरैया के छत्ते होते हैं उनमें से वैक्स निकाला जाता है और ये कई सारे मेडिसिनल प्रिपरेशन में बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होता है। सिक्सटी सेवेंथ क्वेश्चन क्या कह रहा है, the dash bees have high honey collection capacity. तो देखिए कौन सी बीज ऐसी होती हैं जिनमें हनी के कलेक्शन कैपेसिटी बहुत ज़्यादा होती है, तो ये होती है इटालियन बीज, ठीक है। नेक्स्ट पे आते हैं सिक्सटी एट्थ क्या कह रहा है, for commercial dash production bee farms और एपरीज आर एस्टैब्लिश। तो किस चीज़ के प्रोडक्शन के लिए, तो हन एग के प्रोडक्शन के लिए थोड़ी ना होगा ये, किस हनी के प्रोडक्शन के लिए बी फार्म बनाए जाते हैं, एपेरीज बनाई जाती हैं, ठीक है। और याद रखिएगा जो बी होता है या बी का जो कल्चर होता है उसको एपी कल्चर बोलते हैं। अगर मान लीजिए आपसे पूछ लिया जाए बी के कल्चर को क्या कहा जाता है, तो एपी कल्चर कहा जाता है। Sixty nine question true and false based है, इसमें कहा गया the value of quality of honey, ठीक है। हनी कैसा होगा ये डिपेंड किस पे करता है कि वो खाते क्या है, फ्लावर कैसे अवेलेबल है उन बीज के लिए, ठीक है, जिस तरीके का पॉलन कलेक्शन करेंगे उसी तरीके की हनी भी प्रोड्यूस होगी। तो यहाँ पर ट्रू होगा इसका आंसर, मतलब बिल्कुल सही बात कही गई है। लास्ट क्वेश्चन में कहा गया है करेक्ट स्टेटमेंट बताना इनमें से कौन सा है। तो पहला स्टेटमेंट देख लिए, पहला statement the bulk of organic matter in manure helps in improving soil structure, बिल्कुल सही है। This involves increasing the water holding capacity in sandy soil, sandy soil में वाटर होल्डिंग कैपेसिटी को बढ़ा देता है ऑर्गेनिक मैटर, ये भी सही है आपका, दोनों बात सही हो गई। थर्ड में कहा गया in clay soils large quantity of organic matter helps in drainage and avoiding water logging, तो वाटर लॉगिंग भी अवॉइड हो जाती है इससे, ठीक है, तो ये भी बात आपकी बिल्कुल सही है, ठीक है। तो यहाँ पर मैन्योर से रिलेटेड जो तीनों बातें बिल्कुल सही हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा D all of the above. तो यहाँ तक हमारे कुछ अप्रॉक्सीमेटली 70 क्वेश्चंस थे जो भी हम लोगों ने डिस्कस किए, और कहीं ना कहीं जो सारे क्वेश्चंस थे वो पूरे पूरे NCERT के बीचों बीच से लिए गए थे, इसलिए ये आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बनते हैं। तो अभी के लिए फिलहाल इतना ही। अब बाकी के जितने भी हमारे पास MCQ के नोट्स हैं, जितने भी MCQs हैं, वो पहले से ही प्रोवाइड किए जा चुके हैं प्लेलिस्ट में, आप देख सकते हैं उसको और अपने रिवीजन को और अच्छा कर सकते हैं। तो अभी के लिए फिलहाल इतना ही। Thank you very much, good bye, जय हिंद।